Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. तो जैसा कि अभी UPPCS का जो है प्री का रिज़ल्ट आ गया है, तो काफ़ी लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ होगा क्योंकि 4000 लोगों का ही हुआ है, तो बाकी लोगों को दुखी ही होना पड़ा होगा। तो अभी जो RO/ARO का एग्ज़ाम आने वाला है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और इसकी तैयारी अगर आप, आपने जो PCS की तैयारी की थी इसको बीच में जो टाइम बच रहा है इसको अगर ब्रेक कर दिया तो ये RO/ARO के एग्ज़ाम में काफ़ी दिक्कत होगी। तो इसी के बारे में हम आज चर्चा करेंगे यहाँ पर। तो सबसे कुछ पॉइंट हैं, 10 पॉइंट्स हैं जो याद रखने हैं। पहली बात तो खुद के साथ एकदम ईमानदारी से रहना है कि आपको किसी और को नहीं दिखाना है कि आपने कितना पढ़ा है। सबसे पहले अपने साथ जो है आप जो पढ़ रहे हैं, आपने पूरा टाइम जितनी देर बैठे हैं उतनी देर सही से पढ़ रहे हैं कि नहीं। जो एक पढ़ने के बाद जो सेटिस्फैक्शन आता है कि हमने इतना चीज़ कवर कर लिया है, वो आना चाहिए पढ़ाई के बाद, तभी वो खुद के साथ ईमानदारी होगी। और सिर्फ स्ट्रेटजी वाले वीडियोज़ नहीं देखने, जैसे आप, अ, कोई भी आपने स्ट्रेटजी वाला वीडियो देखा होगा उसमें बहुत सारे व्यूज़ होते हैं, लेकिन अगर कोई पढ़ाई का वही टॉपिक पढ़ाया जा रहा होगा तो उसमें बिल्कुल बहुत कम व्यूज़ होते हैं, उसको कोई देखता नहीं है। तो सिर्फ स्ट्रेटजी वाले वीडियो नहीं पढ़ने हैं, वो जो स्ट्रेटजी बताई जा रही है उसको फॉलो करना है, बार-बार अलग-अलग लोगों की स्ट्रेटजी नहीं देखनी है। तो पढ़ाई के लिए उसको फॉलो करते रहिए, मतलब जो चीज़ बताई जा रही है या फिर जो क्लास चल रही है उसको क्लास भी अच्छे से अटेंड करेंगे तब ये ज़्यादा सही रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे थर्ड नंबर की रिसोर्सेज बहुत कम रखने हैं कि आज इन्होंने ये बुक बता दी उसको ख़रीद ली, उन्होंने वो बुक बता दी वो ख़रीद ली, और जो एक ख़रीद के रखी उसको ख़त्म ही नहीं किया। मतलब चीज़ें जो है इधर उधर, आप थोड़ी देर ये सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं फिर दिमाग में ये आने लगता है। ये सबके साथ होता है। मेरे भी आ, मैंने जो गलतियाँ की या फिर जो मैंने सीखा है उसी से मैं आपको एक्सपीरियंस से बता रही हूँ कि रिसोर्सेज जो है बहुत लिमिटेड रहते हैं, तो तैयारी जो है पूरी अच्छी तरीके से हो जाती है, जिस तरह से मैंने जो फील किया है। फिर प्रीवियस ईयर पेपर जो है, ये प्रीवियस ईयर पेपर जो है सब्जेक्ट वाइज सभी एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ जितने भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं वो सब कवर करने हैं। लास्ट 10 ईयर का करना है, और ये जो पेपर करने हैं वो UPPCS वाले पेपर कवर करने हैं। RO/ARO का 2016 मतलब 21 के पहले 16 वाला पेपर हुआ था, तो 21 का पेपर देखिए, उसके बाद 16 का पेपर देखिए, एकदम ज़मीन आसमान का अंतर है उसमें। तो RO/ARO का प्रीवियस ईयर का पेपर ज़्यादा सॉल्व मत करिए, एक साल का कर लीजिए। इसके अलावा UPPCS का पेपर सॉल्व करिए, उसको इतनी बार कर लीजिए कि बोर हो जाइए आप, मतलब इतना कर करके कि आपको कोई जगह के भी पूछे तो ऑप्शन ना पूछना पड़े कि कौन सा ऑप्शन सही है। आप सो रहे हो फिर भी उसका आंसर सही बताना चाहिए आपको, मतलब इतना बोर हो जाओ पढ़ पढ़ के उसको। और RO का केवल 2021 वाला पेपर देखना है, बाकी इसके UPPCS के 10 इयर्स के पेपर प्रीवियस ईयर देखना है सब्जेक्ट वाइज। इसको चाहे आप किसी बुक से कवर करें या फिर जो यूथ की बुक आती है या फिर दृष्टि की बुक आती है प्रीवियस ईयर की, उससे कवर करिए, या फिर मैंने भी यूट्यूब पे कराया हुआ है वहाँ से भी कर सकते हैं। और इसी वीडियो के लास्ट में एक मैंने निबंध की भी चर्चा की है, तो निबंध के बारे में भी इसी वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे, उस पर निबंध लिखना है।
RO/ARO को UPPCS से अलग करके मत देखिए। कई लोग जो हैं कहते हैं कि हम UPPCS की तैयारी नहीं कर रहे हैं, हम इतना डीप में कैसे पढ़ेंगे। तो भैया RO/ARO की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो UPPCS के लेवल पे ही पढ़ना पड़ेगा, कोई भी कोई चांस ही नहीं है, क्योंकि आपने 21 वाला पेपर देखा होगा, बहुत टफ पेपर रहता है, तो इसको कंपेयर करके अलग मत कर दीजिए बिल्कुल। RO/ARO को उसी तरह का सेम टू सेम लेवल रहता है, बल्कि अगर RO/ARO में जो फैक्ट हैं और डीप में पूछे जाते हैं, तो इसको अलग ना समझे। मेहनत और जो इसका कंपटीशन का लेवल है, क्योंकि वही लोग भरेंगे इसमें, इसमें भी जो UPPCS में अभी फेल हुए हैं या जो पास हो गए हैं वो भी इसमें भरेंगे, तो सब लोग इसमें फॉर्म भरेंगे RO/ARO का भी, जो जिन्होंने UPPCS दिया हुआ है, तो कंपटीशन उतना ही है इसमें भी। सिर्फ NCERT ही ना पढ़ें, क्योंकि काफ़ी लोगों को लगता है कि बेसिक बुक से शुरू करें, तो NCERT में उतने ज़्यादा फैक्ट है नहीं। अगर इसको आप फैक्ट को कलेक्ट करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आप उस एक्स्ट्रा मेहनत के लिए तैयार हों, एक्स्ट्रा टाइम, टाइम देने के लिए तैयार हों, तो पूरी NCERT पढ़िए, नहीं तो टेंथ और ट्वेल्थ की जो ज्योग्राफी वाली NCERT है वो इंपॉर्टेंट है, उसको पढ़ लें। और स्टैंडर्ड बुक बहुत ज़्यादा, सिर्फ स्टैंडर्ड बुक ना पढ़ें। दोनों NCERT और स्टैंडर्ड बुक ये जो है समझ को डेवलप करती हैं, लेकिन आपको फैक्ट जो है उसको साथ में निकालना होगा अलग से। और कई ऐसी बुक्स भी होती हैं जिसमें, अ, फैक्ट आपको डायरेक्ट मिल जाता है, तो उस तरह की बुक ज़्यादा फॉलो करें, घटना चक्र वगैरह इस तरह से, जिसमें आपको सीधे सीधे फैक्ट मिले। किरण पब्लिकेशन की बुक है हिस्ट्री वाली, उसमें भी बहुत सारे फैक्ट्स दिए हुए हैं, तो वहाँ से कर सकते हैं। एस के पांडे की बुक हिस्ट्री की अच्छी है, तो इस तरह से करें और बहुत ज़्यादा NCERT पे फोकस ना करें, क्योंकि यहाँ पे फैक्ट ही पूछा जाएगा। मेंस में भी जीएस में आपको, अ, अ, RO/ARO की बात की जाए तो मेंस में भी कोई सब्जेक्टिव पेपर नहीं होता, सिर्फ हिंदी का, अ, निबंध वाला और पत्र लेखन वाला पेपर जो है सब्जेक्टिव होता है। जीएस का पेपर इसमें भी ऑप्शन ही पूछे जाते हैं। तो मेंस में जो है जीएस जो है प्री के लेवल पे रहती है, बस आपको जो एक्स्ट्रा बीच में टाइम बचता है उसका करंट पढ़ना होता है, तो उसका करंट उसी प्री और मेंस के बीच में हो जाता है। मेंस के लिए अभी से वीक में एक निबंध जरूर लिखिए, अगर आपको लगता है कि आप प्री पास करके मेंस तक पहुंचेंगे या नहीं पहुंचेंगे, अगर आप मेहनत करेंगे तभी पहुंचेंगे, तो एक निबंध तो ज़रूर लिखिए और पत्र लेखन शुरू कर दीजिए अभी से, एक पत्र लेखन एक निबंध तो ज़रूर लिखिए। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे करंट पॉपुलर न्यूज़ पर निबंध लिखने की कोशिश करना है। यहाँ पे मैंने, अ, पिछला वाला जो निबंध बताया था आपको ग्रुप में, जो महिला सम्मान बचत पत्र घोषणा वाला जो योजना अभी चली थी इस वाले, इस वाले जो बजट में आई थी, उसमें मैंने निबंध लिखने को दिया था और मैंने ग्रुप में उसको भेज भी दिया था उस निबंध को लिखकर। तो ऐसे ऐसे मतलब जो योजना चर्चा में हो या फिर जो पुरानी, ये मोदी, अ, के टाइम की, मोदी जी के समय की 2014 से अभी तक की जो योजनाएं हैं उनमें से जो पॉपुलर योजना है, खास करके 2014 में जो आई थी योजना या 2015 में जो योजना आई थी और अभी रिसेंट इस वाले बजट में जो योजना है, ये पॉपुलर है और इनसे निबंध बनते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे इकोनॉमिक्स, बजट और जो इंडियन ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, हिस्ट्री से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये सब चीज़ें अच्छे से पढ़िएगा, इसको कहीं से भी कवर करिए आप, बस इसको अच्छे से करना है।
और एक सबसे इम्पोर्टेंट बात जो टेंथ नंबर पे मैंने रखी है कि टाइम बिल्कुल वेस्ट मत करिए, चाहे वो लड़कियां हों चाहे लड़के। अगर टाइम वेस्ट करेंगे तो एक लड़के तो एक कमाने का एक वो होता है कि मतलब लड़के नहीं कमाएंगे तो बहुत दिक्कत रहती है। तो प्राइवेट जॉब आप बाद में करेंगे, उसके बाद फिर एक छोटा मतलब बहुत स्मॉल अमाउंट आपको मिलेगा और बहुत सारा स्ट्रेस और बहुत सारा काम करना पड़ेगा, खून पसीने की कमाई थोड़ी सी मिलेगी। इससे अच्छा है कि जितना टाइम बचा है, क्योंकि एज लिमिट है, इसी एज लिमिट के अंदर जो है पूरी तैयारी ख़त्म कर लेनी है। और फेल्योर को अपना वो मत बनाइए कि एक बार फेल हो गए कोई बात नहीं, जैसे संदीप भैया कह के गए हैं कि फेल्योर को अपनी आदत, उसको कंफर्ट जोन नहीं बनाना चाहिए, तो उसको जो है कंफर्ट जोन नहीं बनाना है, बिल्कुल उससे बाहर निकलना है। और लड़कियों की ज़िंदगी तो थोड़ा आराम से कट भी जाती है, लेकिन वो जी नहीं जा सकती, बस काटी ही जा सकती है, तो थोड़ा सा इस पर ध्यान दीजिएगा। एज लिमिट है, उसको उसके पहले ही जॉब लेनी है। और निबंध लेखन के लिए जो थर्ड टॉपिक मैंने दिया है, दो टॉपिक पहले से कवर कराए हुए हैं, दस बारह आपको टॉपिक दिए जाएंगे। अगर उस पर आपका निबंध तैयार हो जाता है अच्छी तरीके से तो निबंध में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। निबंध कैसे लिखना है इसका मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उसको जाके देख लीजिएगा। पत्र लेखन कैसे लिखते हैं उसको भी बनाया हुआ है, देख लीजिएगा। तो इस बार वाला जो निबंध का टॉपिक है वो है भूस्खलन। तो भूस्खलन पे आपको निबंध लिखना है। जो प्राकृतिक आपदा से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो निबंध लिखने को आता है, उसमें एक होता है भूस्खलन। इससे क्वेश्चन अभी जो है हाल की जो रिसेंट की बहुत सारे भूस्खलन हो रहे हैं पर्वतीय क्षेत्रों में, तो करंट का थोड़ा सा चीज़ इसमें डालिएगा, जोशीमठ वाला टॉपिक। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे, ये सब जो चीज़ें हैं इसको आप मेरे ग्रुप के माध्यम से भी कवर कर सकते हैं या फिर आप बुक के माध्यम से भी कवर कर सकते हैं। ग्रुप की डिटेल्स यहाँ पर मैंने दी, दे दी है, जिसमें प्री और मेंस दोनों के बारे में यहाँ पर पढ़ाई की जाएगी, प्री और मेंस दोनों के लिए। और सभी सब्जेक्ट के इसमें नोट्स दिए जाएंगे आपको, history, geography, polity, economics, science, environment, इन सब के जो है यूपी स्पेशल बजट वगैरह, करंट वगैरह, सब सबके नोट्स आपको उसी ग्रुप में, एक ही ग्रुप में मिल जाएंगे। और इसी में आपको PCS के जो पीवाईक्यू हैं, प्रीवियस ईयर 10 साल के जो क्वेश्चन सब्जेक्ट वाइज सभी डिवाइड करके एक ही में आपको उसमें कर दिया है। तो जो बड़े पीडीएफ्स होंगे, जो बड़े नोट्स होंगे, उसको आप प्रिंट निकाल के उसको पढ़ सकते हैं। और इससे जो है अगर आप इतना पढ़ लेंगे इसको, लेकिन 10-15 बार पढ़िए, इतनी बार पढ़ लीजिए कि वहाँ से क्वेश्चन आए तो गलत ना हो, बस इधर उधर मत फटकिए। अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो आपको मैक्सिमम चीज़ें आपको यहीं से मिल जाएंगी। मैक्सिमम क्या, लगभग चीज़ें मतलब यहीं से आती हैं। और 25 प्लस आपको यहाँ पर टेस्ट दिए जाएंगे, उसके एक्सप्लेन्ड आंसर दिए जाएंगे। और जैसे जैसे एग्जाम पास आने लगेगा इसमें जो है और एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड कर दी जाएंगी। और एक क्विज़ ग्रुप अलग से रहेगा, उसमें आपको जो है थोड़ा बहुत आसानी रहेगी उससे भी करने में। एग्जाम के पहले और सारे एक्स्ट्रा क्विज़ उसमें भी ऐड कर दिए जाएंगे। निबंध और पत्र लेखन डायरेक्टली वहाँ पर दिया ही जा रहा है। और जो टॉपिक यहाँ पर निबंध के लिए बताए जाएंगे उसको लिख के निबंध आपको वहाँ पर मिलेगा। पत्र लेखन के सभी टॉपिक यहाँ पर मिलेंगे। और इसको ज्वाइन करने के लिए जो फीस है वो 500 है। और इसी में आपका प्री और मेंस का सभी चीज़ें जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं सभी ऐड कर दी जाएंगी।
और WhatsApp नंबर ये है, इस पर WhatsApp कर दीजिए कि R O A R O group details. उसके बाद आप, आपको एक डिटेल दी जाएगी, उसको आपको प्रॉपरली पढ़ लेना है। उसके बाद जो है आप ये पेमेंट करके ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर नहीं करना चाहते हैं तो बुक के माध्यम से ही सभी चीज़ें कवर की जा सकती हैं, उसको आप कवर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए कि टाइम दीजिए बस पढ़ने में और मेहनत करिए बस, और इसके अलावा कोई चारा ही नहीं है अगर सफलता प्राप्त करनी है तो। बस इतनी चीज़ें बतानी थी। वीडियो पसंद आया, यूज़फुल लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much watching Breaktime Classes.